हमारी लड़ाई इन तिन काले कानुनों के साथ साथ सत्ता विकाव मीडिया धेरो गलत जानकारियां और हाड पिगलाती सर्धी से भी है तुम्हारे भाई तुम्हारे बेटे तुम्हारी बेने तुम्हारी माए तुम्हारी मिट्टी का जर्रा जर्रा गवाही देगा कि तुम खड़े थे तुम खड़े थे कि मद छेड किसान को कि मद छेड किसान को लड़ना मुश्किल होगा वरना ऐसा लिखेंगे इथियास कि मुश्किल होगा अगर आज मैं यहाँ पर नहीं आती तो मैं मेरे पापा को बार बार शरुंदा करती कि मैं तो जोटी बच्ची थी अकेले सफर नहीं कर सकती थी लेकिन आप तो खुद एक किसान हो आप क्यों नहीं गए यहाँ पर उपस्तित सभी किसान योद्धाओं मात्ताओं बेहनों को मैं दिल के गहराईों से सलाम करती हूँ आज इस किसान मैं हबारत को एक महिने से अधिक वक्त बीच चुका है किसान इन सरहदों पर डटा हुआ है यह सरहदे गुरों की सरहदे हैं यह सरहदे दादा छोटू राम की सरहदे हैं यह सरहदे चौदरी चरण सिंग की सरहदे हैं यह सरहदे ताउ देवी लाल की सरहदे हैं यह सरहदे बाबा टिकेत की सरहदे हैं यह सरहदे संसत को घेरे किसानों के वजूत की सरहदे हैं इन सरहदों में इतनी ताकत है कि आपकी इस छोटी बेटी को मद्य प्रदेश से आहा न पड़ा देश के पूर प्रधान मंत्री अटल विहारी वाजपेह जी ने कहा था कि बाधाएं आती है आएं गीरे प्रले की घोर घटाएं पाओं के नीचे अंगारे सिर पर बरसे यदी जुआ लाएं निजहातों में हस्ते हस्ते आग जला कर चलना होगा जला कर चलना होगा यह अंदोलन कोई छोटा मोटा अंदोलन नहीं है यह कैसी वक्त का निर्मन हो रहा है विस वक्त आकर किसानों के बीच सड़कों पर ना बैठा चौने वाले वक्त में उनकी वादा के फूठेगी हिजाब उस अंदोलन के समखों में सड़कों पर बैठे थे या नगी बैठे थे हमारे इसकी सान अंदोलन ने पुरी दुनिया में एक इंसाल कायम प्ली है दुनिया सब्रान है इतना बड़ा मानों समूख सान्जिपूर तरीके से अनुशाशन के साथ आंदोलन कर रहा है यहां तो चपे चपे पर नंकर चल रहे हैं सड़कों पर लाइडरेरी खुली है वच्चे पढ़ रहे हैं गीत संगीत बज़ रहे हैं बुजर्ग कुष्टी लड़ रहे हैं और इन सड़कों पर बुजर्गों के बड़े बड़े कच्छे भी सूख रहे हैं माताओ के चूले भीन सड़कों पर पक्के हो रहे हैं होश में आजाए हुकुमात तेरे घर कच्चे हो रहे हैं यकीन मानना अगर आज मैं यह पर नहीं आती तो मैं मेरे पापा को बार बार शरुंदा करती कि मैं तो जोटी बच्ची थी अकेले सफर नहीं कर सकती थी लेकिन आप तो खुदे किसान हो आप क्यों नहीं गए लेकिन मेरे पापा हमेशा जमीन से जुड़े मुद्दों के लिए आगे रहते हैं पापा कहां हुआ आप अच्छा हुआ कि आज आप मुझे यहां लेके आ गए और मेरे भविष्टी के सवालों से बच गए क्योंकि जब इस अंदोलन का इथियास लिखा जाएगा तो कहा जाएगा कि लहू में भीगे तमाम मुखसम का वाही देंगे कि तुम खड़े थे तुम खड़े थे वववा के रस्ते का हर मुसाफिर गवाही देगा कि तुम खड़े थे तुम खड़े थे शेहर का सूरज गवाही देगा कि जब अंधेरों की कोक से निकलने वाले ये सोचते थे कि कोई जुगनू बचा नहीं है तो तुम खड़े थे, तुम खड़े थे तुम्हारी आखों की ताख्चों में जलती रोश्णी ने नई मंजिल हमें दिखाई तुम्हारे भाई, तुम्हारे बेटे तुम्हारी बेने, तुम्हारी माए तुम्हारी मिट्टी का जर्रा जर्रा गवाही देगा कि तुम खड़े थे, तुम खड़े थे हमारी धर्ती के जिस्म से जब हवस के मारे सियाह जो हूग की तरह चिम्टे हुए थे तो तुम खड़े थे, तुम खड़े थे तुम्हारी हिम्मत तुम्हारी यज्मत और इस्तकामत तो वो हिमले है जिसकी चोटी तक पहुचना ना पहले बस में रहा किसी के नाने वाले दिनों में होगा सो आने वाली तमाम नसले गवाही देगी कि तुम खड़े थे तुम खड़े थे तुम खड़े थे हमारी लड़ाई इन तीन काले कानूनों के साथ सत्ता, बिकाव मीडिया, धेरो गलत जानकारियां और हाड पिगलाती सर्धी से भी है घर परिवार, खेत खलियान, पशुओं से दूर रहकर भी किसान इस मुश्किल घडी में यहाँ पर डटा हुआ है मैं देश की आवान से आवान करती हूँ, कि आप अपने देश के किसानों को बदनाम ना करें उनका साथ देश यह आप दोनों के हक की लड़ाई है, मिलकर सांजी लड़ाई लड़ें मैं आखरी बात सत्ता से कहना चाहूंगी, कि मत छेड किसान को कि मत छेड किसान को लड़ना मुश्किल होगा, वरना ऐसा लिखेंगे इथियास, कि पढ़ना मुश्किल होगा कि पढ़ना मुश्किल होगा, बोले सो निहाल, राम राम